नमस्कार दोस्तों दोस्तों पेट में क्रमी होना एक बहुत ही सामानिसी बिमारी है हम सब ने अपने घरों में बच्चों में इस शिकायत देखी होगी कि उन्हें जीवन में किसी ना किसी मोड पर पेट में क्रमी होने की शिकायत पेदा हो जाती है ऐसी कंडिशन में एलोपेथी में अच्छी मेडिसिन्स आती हैं, उनकी एक डोस देने से ही काफी आराम लग जाता है, परन्तु समस्यां ये होती है कि ये जो पेट के क्रमी है, ये कुछी समय में बापस से पेदा हो जाते हैं, और ये जो हानिकारक एलोपेथिक मेडिसिन्स ह हम अपने घर के बच्चों को बार-बार नहीं दे सकते हैं, समस्या आती है दोस्तों कि ऐसी कंडिशन में क्या करना चाहिए, मैंने पहले भी पेट के कीड़ों पर वीडियो बनाया है और उसमें आपको बहुत अच्छी मेडिसिन्स की जानकरी दी है, जनरली हम सभी होमोव प्रकार के होते हैं, जैसे राउंड वार्म होते हैं, थ्रेड वार्म होते हैं, टेब वार्म होते हैं, है ना जैसे देखे तो एसकेरियसिस, हेलमेंथिस, टिचिनोसिस, इस तरह से अलग-अलग पेट में कीड़े पाये जाते हैं, इनमें दोस्तों जो राउंड वार्म होत करके combination के बारे में बताने जा रहा हूं जो मुझे दोस्तों एक मद्ध प्रिदेश में जिला है गुना वहाँ पर होमेथिक डाक्टर थे मैं उनका नाम तो सायद नहीं याद कर पा रहा हूं पर उन्तु वह बहुत अच्छी उनकी प्रैक्टिस चलती थी अच्छी में उनके पास कोई डिगरी नहीं थी और केवल एक्सपिरियंस वेज्ट वह प्रैक्टिस करते थे तो वहां से मुझे दोस्तों इस combination के बारे में पता चला था और मैंने बहुत सारे मरीजों पर इस combination को यूज किया है और इसके तुरंत ही result देखने में मिलते हैं इस दोस्तों तो बहुत कावन से लक्षन आते हैं जैसे बच्चों में यदि पेट में क्रभी पाये जाता है दोस्तों तो उसे या तो भूग ज्यादा लग सकती या हो सकता है कि उसे भूग लगना बंद हो जाए बहुत कम भूग लगे पेट में गेस बनने की शिकायत हो सकती पेट में एंठन या मरोड सी बार बार उठ सकती है दोस्तो बच्चा जो है लगातार या तो कबज से परिशान रह सकता है या उसे बार बार दस्त से आ सकते हैं बच्चा सोते समय मूँ से लार बाहर निकालेगा कभी-कभी आपको इसा लगेगा यह मूँ से जाग जो है बाहर निकाल रहा है एक्चलि में जाग नहीं होता वो थूक का थोड़ा सा जो है गुबबारा टाइप जो है लिपसे के कोनों पर आपको बनता हुआ बार बार मीन में जो है आपको कभी-कभी जटके जिसा ले रहा हो ऐसा लगेगा कभी-कभी कोई यंग जो है उसके अचाना से कपका पाने लगेंगे थर थराने लगेंगे जब भी सोएगा बच्चा तो घुटनों को पेट की तरब मोड़ करके सोएगा इसके अलाबा दोस्तों दावनी है कि पेट में क्रमी पाए जाते हैं तो ऐसी कंडिशन में जिसको भी पेट में कीड़े हो रहे हैं उसको एनस में यानी कि गुदा झ्षित्र में बारवार यसा लग सकता है कि जिस के गारण वो बारवार उस जगह को खुझ लाएगा आप देखेंकि बच्चे जo भी बार-बार खुजलाते रहेंगे क्योंकि यहां पर भी उन्हें वही फिलिंग आईगी नाग को कभी-कभी इतना जादा खुजलाएंगे कि खुजलाते खुजलाते नाग से ब्लीडिंग सी होने लगेगी तब तक वो उसे खुजलाते रहेंगे चुंकि पेट में जो क्रमी रहते हैं यह सारा रस खीच लेते हैं इसलिए बच्चा या बड़ा जो भी क्रमी से परिसाने वो लगातार धीरे-धीरे कमजोर होता जाएगा उसका बेट कम होता जाएगा चेहरे पे पीलापन पढ़ता जाएगा तो यह कुछ खास-खास लक्षण मैंने आपको बता है इसके अलावा भी अन्य लक्षण पाए जा सकते हैं जैसे कई बार जो क्रमी होते हैं वो पेट से आगे यूरिनरी ट्रेक्ट तक पहुँच जाते हैं तो लगातार पेशाब में जलन होना पेशाब करते समय दर्द होना ये भी लक्षण जोए नजरा सकते हैं इस टूल में कभी-कभी खोन के कुछ बूंदे आना ये भी दोस्तो वार्म के कारण क्रमी के कारण हो सकता है अब ये सब लक्षणों से आप एक बास समझ लीजे कि मैं यहाँ पर जो आपको काम्बिनेशन बता रहा हूँ उन काम्बिनेशन में चार दवाई हम मिलाएंगे उन चारों की चारों दवाई में ये सभी लक्षण पाए जाते हैं इसलिए हम इन लक्षणों को रिपीट नहीं करेंगे न यह बताएंगे कि किस दवा का क्या लक्षण है क्योंकि उन चारों ही दवाई में यह जो लक्षण में आपको भी बता ही यह सब पाए जाते हैं किसी दवा में कोई लक्षन की तीवरता जादा होगी, किसी में कम होगी, परन्तु ये सभी लक्षन उन चारो दवाओ में पाई जाते हैं, इसलिए इन चारो दवाओ को हमने कंबाइन करके इस मिक्षर में लिया है, ताकि ना केवल राउन वार्म बलकि थेड वार्म और 30, आप सबसे पहले एक बास समझ लिजे कि आपको इस मिक्षर को बना कर रख लेना चाहिए, ये मिक्षर यदि आप बनाएंगे, तो जिस प्रकार से डाइलूशन की कोई expiry date नहीं होती, उसी प्रकार से ये मिक्षर आप बना कर रख लेंगे, तो इसका कोई expiry date नहीं होग का मैं आपको ये मिक्षर प्रेक्टिकली बना कर बताता, आगे हम किसी वीडियो में इसे प्रेक्टिकली आपको बना कर बता देंगे, तो समझ जाएंगे किस प्रकार से आपको बनाना क्यों कि बहुत ही easier, तो इसमें जो 4 Medicine हम मिलाएंगे, उसमें सबसे पहली Medicine है दौस्तो ये फाइल पूरी तरह से CINA 30, POTENCY 30 रहेगी CINA MEDICATION की, CINA 30, MEDICATION से ये FIAKAL पूरी भर लेंगे, और इस बड़ी FIAKAL में डाल देंगे, तो 4 MEDICATION से पहली MEDICATION हुई stina 30, दूसरी MEDICATION दोस्तों हम लेंगे TUKRIUM, Merum, Verum, तो जितनी सिना important है होमेपेती में उतनी ही Tukrium merom berom भी important है Tukrium merom berom भी हम 30 potency में लेंगे इसे पूरा भर कर Tukrium merom berom भी हम इसमें डाल देंगे दो दवाएं हो गई ये file आदी भरा जाई इसके बाद दोस्तो हम तीसरी medicine लेंगे Centoninum 30 potency में तो सेंटोनिनम को भी हम इस फाइल में पूरी भर करके इस बड़ी फाइल में डाल लेंगे अब ये बड़ी फाइल जो है वो 75% फिल हो गई और बचा हुआ चोथा भाग हम चोथी मेडिसिन से भरेंगे जिसका नाम है चेलोन गलावरा तो ये जो चेलोन गलावरा है दोस्तो उसे भी हम इस फाइल में पूरी तरह से भरके इस बड़ी फाइल में डाल लेंगे चेलोन गलावरा की पोटेंसी भी 30 रहेगी ध्यान रखे चारों की चारों दबाए हमने 30 पोटेंसी में ली सीना 30 मिलाई 25%, 25% मिलाई 25% मिलाई сेंटो नीना और 25% हमने मिलाई चेलोन गलावरा चेलोन गलावरा दोस्तों बहुत कम होमेथिक डाक्टर जानते हैं किन्तु चेलोन गलावरा ऐसी मेडिसीन है जो सीना से भी ज़्यादा पावरफुल है क्रमी को पैट से बाहर निकालने के लिए सीना तो हम सभी होमेथी डाक्टर चुंकि कोर्स के टाइम पढ़ते हैं इसलिए केवल वही मेडिसिन जानते हैं किंदो हमारे होमेथी में बहुत अच्छी मेडिसिन है जो प्रचलित मेडिसिन से भी ज्यादा असर दिखाती है किन्तो उसके बारे में हमें नहीं पता तो चलोन गलावरा ऐसी ही एक मेडिसिन है तो चारो मेडिसिन थर्टी पोटिंसी में ले ली इसमें बरावर मातरा थी आप चाहे तो इससे बड़ा साइज बना सकते हैं आपको मातरा चारो मेडिसिन की बरावर लेना है चारो मेडिसिन थर्टी पोटिंसी में लेना है अब य दोस्तो आपको इसे सभी पेशन को देना है और आप देखेंगे कि अभी तक जो आप सीना यूज़ कर रहे थे उससे काफी अच्छे रिजल्ट आपको इसके मिलेंगे एक और बात का ध्यान रखें जो मैंने वीडियो में नहीं बताया कई लोगों को जो अर्टिक केरियल टा कर सकते हैं अभी दोस्तो हमने ये मिक्षर बना लिया अब इस मिक्षर को बनाने के बाद इसका यूज़ के से करना देखें दोस्तो जनरली होता गया कि एलोपेथी में जो हम एलवेंडाजोल वगेरा यूज़ करते हैं वो एक साल या दो साल से छोटे बच्चों के लिए सेफ नहीं होता दो साल से उपर तो सभी यूज़ करते हैं आपको करना क्या है यदि कोई भी बच्चा एक साल से छोटा है और उसे क्रमी है तो आपको ये जो मिक्षर बन गया है इसे ग्लोबिल्स में जो सफेद दाने होमोपेथी के होते हैं उसमें डालना है पांस से 40 इस टाइब से दो साल से ऊपर का यदि बच्चा है दोस्तो तो आपको चितनी भी उम रहे बच्चे की जस्ट दोस्तो पांच साल गदोस मैंने आपको पता दी पांस से दस साल का बच्चा है तो आपको साथ बुंदे दिन में तीन बार देनी है और दस साल से उपर कोई भी हो उसे दस बुंदे दिन में तीन बार देनी है हम इस mixture को दोस्तों वहाँ भी यूज़ करते हैं, जहां पर कई बच्चों क्या होता है, क्रमी के कारण चेहरे पर हलके हलके धब्बे से नजर आने लगते हैं, इसकिन का कलर थोड़ा सा लाइट हो जाता है, तो यह भी पेट के कीड़ों के एक निशानी होती है, तो यहां पर हम इस mixture को दूसरी medicine जो होती है, CPI, कालोफाइलम, बगेरा के साथ देते हैं, मतलब इस mixture को हम उस जगर पर यूज़ करते हैं, जहां पर हमें थोड़ा सा भी डाउट होता है, कि मरीच के पेट में कीड़े हो सकते हैं, तो उसकी edge के हिसाब से 2 से लेकर 5 और 5 से लेकर 10 बुन होने की कोई समस्या की आपको अवश्यक्ता नहीं है, दोस्तों उम्मीद करूंगा, वीडियो में दीखें, जनकर इसे आप लाभनमित होंगे, वीडियो जैती पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आप सभी का बहुत बहुत धन आपने बाद, जैहिंद, वन्दे मात्रा